हेलो दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और यूट्यूब के ऊपर आप काम करते हैं, वीडियोस अपलोड करते हैं, तो आज आपने अपने यूट्यूब चैनल को अपने पीसी के अंदर लॉगिन करके ज़रूर देखा होगा और वहाँ पर आप डैशबोर्ड में जाके आपने एक लेटर देखा होगा यूट्यूब के सीईओ सीईओ की तरफ से। क्या आपने वो लेटर को पढ़ा है? मुझे नहीं लगता है कि आपने उस लेटर को पढ़ा है। और लगभग हमारे इस इंडिया के लगभग क्रिएटर हैं जिन्होंने इस लेटर को है वो नहीं पढ़ा है। क्यों नहीं पढ़ा है? कुछ ये प्रॉब्लम आ जाती है कि किसी ने तो देखा नहीं है, लेटर के ऊपर ध्यान ही नहीं दिया है। किसी के सामने प्रॉब्लम आ जाती है इंग्लिश की कि भाई इंग्लिश कम आती है, अंग्रेज़ी नहीं आती है उनको, और किसी ने देखा भी है तो इग्नोर कर दिया है कि किस प्रकार का लेटर है, चलो छोड़, ठीक है। लेकिन ये जो लेटर आया है यूट्यूब की सीईओ की तरफ से, इस लेटर में क्या है और इस प्रकार के जितने भी आप डैशबोर्ड के ऊपर जो लेटर देखते हैं या फिर जितने भी नोटिफिकेशन देखते हैं, मेरा मानना यही है कि आपको उनके ऊपर ध्यान देना चाहिए, देखना चाहिए। चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और स्क्रीन के ऊपर चलकर देखते हैं कि इस लेटर में क्या है, किस प्रकार।
हाँ तो दोस्तों, जैसे ही हम डैशबोर्ड को ओपन कर लेते हैं तो एक लेटर मिल जाता है, लेटर फ्रॉम सुजन ओवर 2021 प्रायोरिटीज़ का। तो इसके अंदर देखिए, ये देखने वाली बात ये है कि इसमें क्या बताया गया है, इसके ऊपर हमें ध्यान देना थोड़ा सा। इसमें देखिए ये बताया गया है कि जो 2020 की और 2021 में जो पॉलिसीज आने वाली हैं उनके बारे में बताया गया है। 2020 में क्या-क्या हुआ वो बताया गया है। देखिए सबसे पहले इसमें ये बताया गया है कि 2020 के अंदर आज तक के सबसे ज़्यादा चैनल है वो क्रिएट किए गए हैं। 2020 के अंदर आज तक की सबसे ज़्यादा जो लाइव स्ट्रीम है वो की गई है, यानी कि लॉकडाउन चल रहा था 2020 के अंदर और सभी घर पे थे और घर पे बैठे बैठे सभी ने जो यूट्यूब चैनल है वो क्रिएट किए। बहुत सारे चैनल हैं जो कि ग्रो कर गए और जो बहुत सारी जो लाइव स्ट्रीम है सबसे ज़्यादा वो इसी में हुई है, यानी कि 2020 में ही हुई है। अब आगे का जो कुछ प्लान है उसके बारे में बता रहा हूँ। 2020 में जो प्रायोरिटीज़ बताई गई वो मैंने आपको बता दी। सबसे ज़्यादा जो रेवेन्यू है वो 2021 में यूट्यूब, 2020 में यूट्यूब ने दिया है और 2020 में सबसे ज़्यादा चैनल हैं वो ओपन हुए हैं। 2020 में ही सबसे ज़्यादा लाइव स्ट्रीम हुई है। 2020 के अंदर ही सबसे ज़्यादा वीडियोज़ हैं वो अपलोड हुए हैं। लेकिन अब 2021 में जो पॉलिसीज़ के बारे में बताया गया है उनमें ये बताया गया है, देखिए पॉलिसी ट्रांसपेरेंसी के बारे में बताया गया है ना, इसमें ये बताया गया है, सबसे पहला तो ये बताया गया है कि जो कम्युनिटी गाइडलाइंस को लेकर जो भी पॉलिसीज आती हैं, यानी कि जो पॉलिसीज आती हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर जो वीडियोस हम बनाते हैं, जो यूट्यूब की जो कम्युनिटी गाइडलाइंस होती है उनके जो खिलाफ जो कुछ वीडियोस बनाते हैं, तो जो पॉलिसी चेंज होती है तो जो पुराने वीडियोज होते हैं उन पुराने वीडियो के ऊपर कोई इफेक्ट ना आए, इसलिए ये थोड़ा बहुत इसमें सुधार करने जा रहे हैं। यानी एक यहाँ पे पिनगुइन नाम से एक चैनल भी दिया गया है जो कि एक नई पॉलिसी आई थी, उस पॉलिसी आने के बाद में उनके जो पुराने वीडियो पे स्ट्राइक लगी थी। तो क्रिएटर को ये फ़ायदा हो कि कोई नई पॉलिसी आती है तो पुराने वीडियो के ऊपर कोई स्ट्राइक ना लगे, यानी उसके जो पुराने वीडियो होते हैं उन पे कोई स्ट्राइक ना लगे। और अगर कोई पुराने वीडियो उस पॉलिसी के अगेंस्ट आता है तो उसे पहले ये बताया जाए कि आपका ये वीडियो है, ये पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो आप इस वीडियो को हटा दीजिए, हाइड कर दीजिए, ठीक है, उस पार्ट को रिमूव कर दीजिए। इस तरह से जो पॉलिसीज है वो आएगी तो क्रिएटर को फ़ायदा होगा, यानी पहले उसको बता दिया जाएगा, यानी पुराने वीडियोस पे पॉलिसी से पहले जो वीडियोस अपलोड हुए हैं उन पे कोई स्ट्राइक है वो नहीं आएगी। तो ये एक अच्छा यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। अब इसमें एक चीज़ और बताया गया है कि जो चैटिंग का जो ऑप्शन होता है, यानी हम यूट्यूब से बात करते हैं, कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो यहाँ पर क्या होता है कि सभी ए, सभी को तो नहीं मिलता है, कुछ कुछ जो क्रिएटर्स हैं उनको यहाँ चैट सपोर्ट मिल, मिलता है, लेकिन चैट सपोर्ट कुछ क्रिएटर को ही मिलता है, ज़्यादा नहीं मिलता है। तो यहाँ पे दिया गया है कि एक ऐसा सपोर्ट है वो लाया जाएगा जिससे सभी क्रिएटर को फ़ायदा हो और सभी क्रिएटर है यूट्यूब से बात कर सके, यूट्यूब टीम से कोई भी प्रॉब्लम हो तब, और वो भी एक रीजनल लैंग्वेज के अंदर, जैसे कि बहुत सारे क्रिएटर जिनको इंग्लिश नहीं आती है तो वो, वो हिंदी में बात कर सके, या फिर उनकी रीजनल लैंग्वेज है जैसे बंगाली हो गई, जो भी लैंग्वेज में वो बात करना चाहे उस लैंग्वेज में उनको सपोर्ट चैट के सहायता से वो बात कर सके। तो इस प्रकार का जो इस प्रकार की जो पॉलिसी है, जो सिस्टम है, वो भी यूट्यूब है वो लेके आने वाला है। एडिशनल रेवेन्यू सोर्स की बात करें तो यहाँ पर जो पैसे हम कमाते हैं वो एडवर्टाइज, सुपर चैट या सुपर स्टिकर के द्वारा तो हम कमाते हैं, यानी कि मेंबरशिप से भी कमाते हैं। लेकिन इसके अलावा यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है वो हमारे लिए तैयार कर रहा है, यानी कि इस आगे की जो प्लानिंग है वो ऐसा कर रहा है कि जो हमारा रेवेन्यू है, रेवेन्यू 55 और 45 के रेशियो में जाता है, तो वो हमारा रेवेन्यू कुछ हद तक बढ़ा सकता है, यानी कुछ 60% के लगभग रेवेन्यू है वो कर सकता है। इसके अलावा यानी कि कोई आपका वीडियो देखता है तो आपने अपने सेटअप के ऊपर कोई मोबाइल रखा है या सेटअप के ऊपर कोई मग रखा है या फिर अदर कोई डॉक्यूमेंट्स रखा है, तो उससे रिलेटेड एक ऐसा आर्टिफिशियल ऐसी एआई जो टेक्नोलॉजी वो लेके आ रहा है कि वो कैच करेगा और नीचे उस प्रोडक्ट को वो शो करेगा। मान लीजिए आपके पीछे कोई लाइट लगी हुई है तो वो लाइट को कैच करेगा और वहाँ पर नीचे उससे आपके जो वीडियो देख रहा है उस व्यूअर को उस लाइट को शो करेगा, यानी लाइट दिखाएगा। तो उसको जो भी आपके पास आसपास कोई प्रोडक्ट उसको मिलता है, एआई सिस्टम में आता है, तो नीचे वो प्रोडक्ट की लिस्ट दिखा देगा। वहाँ से व्यूअर है वो उस प्रोडक्ट को परचेज भी कर सकता है, यानी खरीद भी सकता है। तो उसका सीधा का सीधा जो पैसा है, जो रेवेन्यू है, जो कमीशन है, वो हमारे अकाउंट में आएगा। यानी ये एक तरह से एफिलिएटिंग मार्केटिंग की तरह ही है, लेकिन हमें कोई लिंक विंक बना के नहीं भेजना पड़ेगा, यानी डायरेक्ट व्यूअर्स को है वो दिखा देगा। तो इस प्रकार के जो लेटर्स जो आते हैं वो सभी को लेटर है इग्नोर नहीं करना है, ये सारे लेटर है वो पढ़ना है।
आपको पढ़ना पड़ेगा, ये जो लेटर आते हैं ये सभी के सभी जो लेटर हैं वो पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर क्रिएटर इनसाइड का चैनल है इनका खुद का यूट्यूब का, ये आप यहाँ पे सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। इस पे सारे जो नॉलेज है वो मिलती है, यानी कि जो भी आने वाली पॉलिसीज हैं सबसे पहले यही आती है। यूट्यूब क्रिएटर का चैनल इनका खुद का है, यूट्यूब ऑफिशियल ब्लॉग खुद का है, team YouTube team YouTube on Twitter का इनका खुद का हैंडल है। आप इनको यहाँ पर फॉलो करके रख सकते हैं ताकि सारी जानकारी आपको मिल जाए। तो ये था वो लेटर, यानी कुछ कुछ पॉलिसीज हैं वो चेंज होने वाली है और कुछ कुछ रेवे हमारा रेवेन्यू है वो भी ये बढ़ाने वाले हैं। और इसके अलावा जो चैट सपोर्ट सिस्टम है वो भी सबको मिलने वाला है। कम्युनिटी गाइडलाइन जो पॉलिसी आने वाली है उसमें भी कुछ से सुधार होने वाला है, पुराने वीडियो पे कोई स्ट्राइक ना लगे इसलिए। तो ये था ये एक लेटर जो कि इसमें बहुत कुछ लिखा है, इसकी लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, ये भी आप पूरा पढ़ सकते हैं। तो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए नीचे comment बॉक्स में आपको ये वीडियो।